नमस्कार स्वागत है आपका R9 TV में और मैं हुरे तुबेश्ट बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दे जहांपर पोर्वित मंत्री पीच दम्रम को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा जटका लगा है दरसल दो याचिका जो दाखिल की गए थी सुप्रीम कोर्ट में उसमें पीच पीच दम्रम को बड़ा जटका लगा है जिसमें आपको बता दे कि CBI ने CBI की जो हिरासत के खिलाफ याचिका यहांपर पीच दम्रम ने दाखिल की थी उसे सुप्रीम कोर्ट ने सिरे से नकार दिया है खारज कर दिया है और अग्रिम जमानत खारज करने का फैस्ता भी पर करा रखा है तो चिदम्रम को फलाल कहीं से भी कोई राहत के उमीद यहांपर बिलती भी नहीं देखाई दे रही है तो सुप्रीम कोट ने खारज की है दिल्ली हाई कोट के फैसे को चुनोती देने वाली याचिका इसके साथ ही सुप्रीम कोट ने इस पूरे मामले पर दख कर सकते हैं उनका कहना है कि CPI रिमान की खिलाफ जो याजका उन्होंने दाखिल की है उसमें अगर उन्हें सुनवाई करवानी है तो आपको रेगुलर जमानत के लिए याजका दार करनी होगी तो बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं पीची दम्रम पूर्वत मंत्री जो माम किमले में घिरे हुए हैं पाच दिन की रिमान पर उनको भीज़ा गया था और इसी रिमान की खिलाफ विरों नहीं आ चुका दाखिल की थी जिस पर सुप्रीम कोट ने फिराल अपना दखल देने से इंकार कर दिया है और कहा है कि वो रेगुलर जमानत की अर्जी यहाँ प